हेलो स्टूडेंट्स, आज के ज़माने में ऐसा तो कोई नहीं होगा जिसने कैमरा नहीं देखा, और कैमरा देखा हो तो ये भी जानता होगा कि अंधेरे में जब कम लाइट में हमें फ्लैश की ज़रूरत होती है फोटो खींचने के लिए। ठीक है, ये बातें मैं आपसे क्यों कर रहा हूँ भैया? मैं आपसे बातें इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि हम ऐसा टॉपिक पढ़ने वाले हैं, हम ऐसी चीज़ के बारे में पढ़ना जा, पढ़ने जा रहे हैं जो इस फ्लैश में, जो इस फ्लैश में काम आता है, जो एक साथ इतनी सारी ऊर्जा, एक साथ इतनी सारी एनर्जी आपको प्रोवाइड करता है। तो कैसे करता है, क्यों करता है, वही सब चर्चा करेंगे हम। और उसको हम क्या कहते हैं, उसको कहते हैं हम संधारित्र। कैमरे के अंदर जो आपका फ्लैश होता है वो किस पे बात, किस किस पे बेस्ड होता है, किससे काम करता है, वो संधारित्र पे काम करता है। और हमारा टॉपिक जो है वो है धारिता, Capacitance हम स्टार्ट करने वाले हैं। और ये जो सवाल मैंने आपसे शुरू में किया है, ये सवाल पे हम चर्चा करेंगे कि किस प्रकार से वो काम करता है, किस प्रकार से वो इतनी सारी एनर्जी एक साथ दे पाता है। जब आपको थोड़ी चीजें समझ में आने लगेंगी। तो हम अभी शुरू करते हैं। टॉपिक आप लिख लीजिए, नया टॉपिक है, नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, धारिता। और हम सबसे पहले समझते हैं कि ये संधारित्र क्या होता है, कैपेसिटर क्या होता है। ठीक है, टॉपिक आपका क्या है, जो चैप्टर नया है हमारा वो क्या है, धारिता। ठीक है, हम समझते हैं संधारित्र क्या है। ठीक है, धीरे धीरे चीजों को समझते जाएंगे और बाकी आपको अपने आप समझ में आता रहेगा। मैं क्या समझाना चाह रहा हूं, आप अगर सा, साथ साथ मेरे चलते रहेंगे तो ठीक है। तो संधारित्र क्या है भाई? संधारित्र एक ऐसा यंत्र है, एक ऐसा यंत्र है जो कि एनर्जी को या चार्ज को स्टोर करता है, अपने पास संग्रहित कर लेता है। ठीक है, तो हम क्या डेफिनेशन लगेंगे, एक ऐसा डिवाइस, एक ऐसा यंत्र जो कि चार्ज को या एनर्जी को, कौन सी एनर्जी को, स्थिर वैद्युत स्थैतिक ऊर्जा को अपने पास संग्रहित कर लेता है। ठीक है, तो संधारित्र का काम क्या है, संग्रहण का। किसको संग्रहण कर सकता है ये, किसका संग्रहण कर सकता है ये, या तो आवेश को संग्रहित कर सकता है, या तो हम कह लें दोनों एक ही बात है वैसे तो। ठीक है, आवेश का संग्रहण करे या फिर स्थिर वैद्युत, ठीक है, दोनों ही चीजें हम कह सकते हैं, स्थिर वैद्युत स्थैतिक ऊर्जा को ये अपने अंदर संग्रहित कर सकता है। ठीक है, ये दोनों चीजें हमें समझ में आनी चाहिए। अभी ऐसा यंत्र जो कि अपने ऊपर, अपने अंदर ऊर्जा को रख ले और जब हम जरूरत, जब हमें जरूरत पड़े, हमारी जरूरत के अनुसार, हमारी इच्छा अनुसार वो हमें ऊर्जा दे दे, तो इससे अच्छा डिवाइस तो हो ही नहीं सकता दुनिया के अंदर। हम चाहते क्या है, हम ये चाहते हैं कि एनर्जी को स्टोर कर ले। हम एनर्जी किस रूप में स्टोर कर पाते हैं, हम स्टोर कर पाते हैं एनर्जी को स्प्रिंग फोर्स के रूप में। देखोगे आपने, आपके पास स्प्रिंग होती है तो आप स्प्रिंग को दबाते हो तो उसके अंदर एनर्जी स्टोर हो जाती है। ठीक है, जैसे ही वो स्प्रिंग रिलीज होती है वो एनर्जी उसके अंदर से रिलीज हो जाती है ना। ये सब चीजें हम समझते हैं। तो ये तो बात हो गई आपकी पोटेंशियल एनर्जी की, जो कि मैकेनिकल पोटेंशियल एनर्जी है ना। लेकिन वहीं स्थिर वैद्युत अगर ऊर्जा की बात करता हूं मैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी की बात करता हूं, तो उसको कैसे स्टोर किया जाए भाई? उसको स्टोर करने के लिए हमारे पास डिवाइस है, उसको हम क्या कहते हैं, संधारित्र कहते हैं। इंग्लिश में क्या कहते हैं इसको, Capacitance. ठीक है, जो हमने टॉपिक लिखा है इसको आप लिखो Capacitance इंग्लिश में इसका। ठीक है, और डिवाइस का नाम क्या है, डिवाइस का नाम है संधारित्र, क्या, Capacitance या कैपेसिटर, सॉरी कैपेसिटर।
ठीक है, ये हमें पता चलता है, यहाँ से ये चीजें पता चलती हैं। तो परिभाषा क्या हो जाएगी, एक ऐसा यंत्र जो कि अपने अंदर जो कि चार्ज को या ऊर्जा को संग्रहित कर सकता हो उसे हम संधारित्र कैसे हैं कहते हैं। ठीक है, अब भाई कैसे ऊर्जा को ये अपने अंदर स्टोर कर लेगा, कैसे ये संग्रहित कर लेगा, उस चीज़ को समझते हैं थोड़ा सा, कैसे कैसे कर सकता है ये। तो उसको हम हटा देते हैं, टॉपिक आप समझ चुके हो क्या क्या हम पढ़ने वाले हैं आज, है ना। अब क्या कर रहा है इसको हम समझते हैं। देखो भाई कैसे कैसे कर रहा होगा। आप जानते हो अगर आपके पास कोई आवेश है, कोई भी क्यू आवेश, छोटा सा आवेश, एक बिंदुवत आवेश अगर मैं ले लूं, अगर उस आवेश की बात करता हूं इस प्रकार से मैं इसको खुले में रख दूं यहां पर, ठीक है, एक आइसोलेटेड चार्ज है, आइसोलेटेड मतलब दुनिया से कोई लेना देना नहीं है इसको अभी, है ना। ये प्लस क्यू एक आवेश है मेरे पास, ये हम स्थिर स्थिर वैद्युतिकी में खूब पढ़े हैं हम इसके बारे में कि प्लस क्यू आवेश को आपने रख रखा है, इसके अंदर क्या होता है, कैसे कैसे चीज़ें होती हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, इसका विद्युत क्षेत्र होगा, इसकी विद्युत बल रेखाएं होंगी, वो सब चर्चा हम कर चुके हैं। ठीक है, तो आप उसी को थोड़ा सा और समझते हैं। तो ये क्या होगा, इसके अंदर से क्या हो रहा होगा, ये अपने ये इसके अंदर से इलेक्ट्रिक फील्ड निकल रही होगी, विद्युत क्षेत्र होगा इसका कुछ, ना इसका विद्युत क्षेत्र होगा, तो इस, पर, इस प्रकार से हम बल रेखाएं दिखाएंगे, इसकी विद्युत बल रेखाएं इस प्रकार से हम दिखा सकते हैं। हम जानते हैं विद्युत बल रेखाओं को कैसे दिखाया जाता है। ठीक है, तो ऐसे हमने इसकी विद्युत बल रेखाएं दिखा दी हैं। ठीक है, दिखा दीजिए, आप भी बना लीजिए भाई, अच्छी बात है। अच्छा, तो इसका अंदर विद्युत बल रेखा, इसकी जो विद्युत बल रेखा है ये क्या दर्शा रही है, एक्चुअली में क्या दर्शा रही है, ये दर्शा रही है कि इसके अंदर एनर्जी है, इसके अंदर ऊर्जा है। ये इसकी जो विद्युत बल रेखा है, इसका जो विद्युत क्षेत्र है, ये असल में क्या है, ये है तो ऊर्जा ही। तो ये ऊर्जा है, और ये ऊर्जा कहां से कहां तक फैली हुई है, ये ऊर्जा इस आवेश से इंफिनिटी तक फैली हुई है, इस आवेश से अनंत अनंत तक ये ऊर्जा फैली हुई है। ठीक है, तो हम क्या बोल सकते हैं, हम क्या बोलते हैं कि इसमें क्या है, ऊर्जा कहां से कहां तक फैली है, यहां से इस आवेश से अनंत तक ऊर्जा फैली हुई है। ठीक है, ये भैया ठीक है, अच्छी बात है। तो ऊर्जा कहां से कहां जा रही है, हम बात करते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो होती हैं, विद्युत बल रेखाएं होती हैं, वो कहां से कहां जाती हैं। विद्युत बल रेखाएं जो होती हैं वो जाती हैं ज्यादा पोटेंशियल से अधिक अधिक विभव से कम विभव की ओर जाती हैं। ठीक है, तो हम क्या कहते हैं कि अगर ये जो पोटेंशियल, ये जो चार्ज है, आवेश वी है, इसका पोटेंशियल वी मान लेता हूं मैं, अगर इसका पोटेंशियल होता हूं कि वी है, तो ये इंफिनिटी तक इसलिए जाती हैं, ये इंफिनिटी तक इसलिए जाती हैं क्योंकि इंफिनिटी पे जो विद्युत विभव होता है वो शून्य के बराबर होता है, तो ये ज्यादा विभव से कम विभव की ओर जा रही है। ठीक है, बहुत अच्छी बात है, हम समझते हैं, कोई दिक्कत वाली बात इसके अंदर हमें नहीं है। ठीक है, जाना भी चाहिए, हम यही पढ़ते हुए आए हैं, हमें कोई गलत चीज़ हमें नहीं पढ़ी है, समय सही चीज़ें आती हैं। ठीक है सर, लेकिन अगर ऐसा हो जाए, अगर ऐसा हो जाए कि मैं इस जो विद्युत बल रेखाएं हैं इनको पकड़ के रख लूं, ठीक है, इनको कहीं पकड़ लूं, इनको कहीं कहीं पर रोक लूं, कहीं पर रोक सकूं, तो मैं जो इन विद्युत बल रेखाओं को जहां मैंने रोक लिया है उस जगह को क्या बोल पाऊंगा कि यहां पर मैंने इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी या स्थिर वैद्युत स्थैतिक स्थैतिक ऊर्जा को मैंने यहां पर रोक लिया है, बंद कर लिया है, बाध्य कर लिया है, और क्या मैं उसी चीज को कैपेसिटर या फिर संधारित्र बोल सकता हूं? बिल्कुल वही डेफिनेशन इसकी हो जाएगी। तो ऐसा डिवाइस जहां पर इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी को रोक लिया जाए, बाध्य कर लिया जाए, उसको हम संधारित्र कहते हैं। ये डेफिनेशन हम समझ चुके हैं। ठीक है, अच्छा, इसको रोका कैसे जाए, इसको आप समझा कैसे जाए, इसको हम रोके कैसे? रोकने का इसका सीधा सीधा तरीका क्या है कि आप बोल रहे हो कि ये प्लस क्यू से जीरो की तरफ जा रही है, मतलब ज्यादा पोटेंशियल से ज्यादा विभव से कम विभव की ओर जा रही है। तो आप बोलो कि अगर ये जीरो तक जा रही है, वी से जीरो तक जा रही है, तो आप बोलो वी से जीरो जा सकती है, तो अगर मैं इससे भी कम पोटेंशियल, इससे भी कम विभव, जीरो से भी कम विभव वाला पॉइंट इसके पास ले आता हूं, कोई बिंदु बता देता हूं इसको कि यहां पर इससे भी कम विभव है, तो ये जीरो पर जाना पसंद करेगी या कम विभव और कम विभव पर जाना पसंद करेगी, तो आप सीधे सीधे बोल दोगे ये और कम विभव पर जाना पसंद करेगी, ठीक है। तो वो कम विभव वाला बिंदु कैसे बनाया जाए, बहुत आसान है, उसके लिए कुछ नहीं करना है हमें। उसके लिए हमें कर देना है कि यहां पर एक आवेश रख देना है, ठीक है, जिसको हमें बोल देना है कि ये माइनस क्यू के बराबर है। एक आवेश रख देना है जिसको हमें बोल देना है कि ये माइनस क्यू के बराबर है। अच्छा, अगर माइनस क्यू के बराबर है तो अब विद्युत बल रेखाएं देखें तो जरा कैसे बनेगी, आप देख सकते हो कि यहां से ये इस प्रकार इसमें जाने लगेगी, ठीक है, ये मुड़ गई, मुझे कुछ करना ही नहीं पड़ेगा, अपने आप खुद से सब काम हो जाएगा, है ना, आप खुद, आप खुद से हो जाएगा, हमें कुछ नहीं करना पड़ेगा सब। ये विद्युत बल रेखा यहाँ पर आके ऐसे मुड़ने लगी। दो चार और बना लो, जब आपकी इच्छा हो तो आपको दिख जाएगा, अच्छे समझ में आने लगेगा। यहाँ से भी एक बना लो और यहाँ से भी एक बना लो, ठीक है। बाकी विद्युत बल रेखाएं इसकी हैं जो है वो हैं ही है, ठीक है। अंदर की तरफ आते हम बना देंगे, इसे दिखा देंगे इनको, ये अंदर आ रही है इसमें से, है ना, इस तरफ से। बात हमें समझ में आनी चाहिए कि प्लस क्यू और माइनस क्यू के बाद बीच का जो ये रीजन है, जो ये जगह है, जो ये क्षेत्र है जहां पर ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस या विद्युत बल रेखाएं जमा हुई हैं, मतलब जमा हुई हैं मतलब इकट्ठी हो गई हैं, एकत्रित हो गई हैं, इस रीजन को या इस क्षेत्र को हम क्या बोलते हैं, संधारित्र बोलते हैं। इस क्षेत्र को हम क्या बोलते हैं, संधारित्र बोलते हैं। ऐसी जगह जहां पर विद्युत बल रेखाएं संग्रहित, सॉरी इकट्ठी हो जाएं, कॉन्सेंट्रेटेड हो जाएं, वहां पर हम क्या, उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे संधारित्र बोलेंगे। तो संधारित्र एक डिवाइस है, एक फिजिकल उसका फेनोमेना, फिजिकल उसकी सिग्निफिकेंस है, बिल्कुल बिल्कुल है, फिजिकल सिग्निफिकेंस है उसकी। अगर फिजिकल फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं होगी तो हम बना नहीं पाएंगे, बिल्कुल अच्छी बात, सही बात है वो भी। लेकिन हम एक डेफिनेशन जो हमें भौतिकी रूप में समझनी चाहिए कि हमारे अगर उसका एब्स्ट्रैक्ट डेफिनेशन होता है वो क्या होता है, कोई भी ऐसा रीजन, कोई भी ऐसा क्षेत्र जहां पर आपने इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन, विद्युत बल रेखाओं को बाध्य कर लिया है, कंसंट्रेट कर लिया है, इकट्ठा कर लिया है, उस जगह को आप संधारित्र बोल सकते हो, ठीक है। तो ये हमारी सही डेफिनेशन है जो हमारे बहुत काम आने वाली है। बाकी जो कैपेसिटर बनते हैं वो किस प्रकार बनते हैं, कैसे बनते हैं, फिजिकल दिखते कैसे हैं, वो कैसे, वो क्या क्या होते हैं, वो हम उस पर चर्चा करेंगे आगे। लेकिन अभी फिलहाल के लिए डेफिनेशन आपके मन में ये होनी चाहिए कि ऐसा कोई भी क्षेत्र जहां पर आपने चार्ज को रोक लिया है, चार्ज को या विद्युत बल रेखाओं को रोक लिया है, बाध्य कर लिया है, उस जगह को हम बोलते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी को आपने रोक लिया है, उस जगह को हम बोलते हैं संधारित्र, ठीक है। तो यहां से ये चीज हमें समझ में आनी चाहिए। अब छोटी छोटी बातें और समझते हैं आगे, ठीक है। ये क्षेत्र हमने बना लिया था, अब छोटी छोटी बातें और हम समझते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा सा और सुंदर बना लो, आप इसको कॉपी करोगे तो मुझे थोड़ा सा सही लग रहा है। यहाँ पर एक कहाँ गई पीली चौक, इसको आप ऐसे दो लाइन और बना लेंगे तो अंदर आती हुई थोड़ा सुंदर बन जाएगा। इसको आप ऐसे बना लेना, है ना। तो अब बीच का रीजन दिखा देना कि ये संधारित्र है, है ना। चलो हम आगे चलते हैं और आगे आगे बढ़ाते हैं चीज़ों को। तो हमने क्या किया, एक प्लस वी वाले पोटेंशियल से एक माइनस वी वाले पोटेंशियल तक हम इसको ले गए, प्लस वी वाले पोटेंशियल से एक माइनस वी वाले पोटेंशियल तक हम इसको ले गए, तो क्या हुआ वो हमने देखा, ठीक है। अच्छा, तो, तो हमने क्या सीखा, कोई किन्हीं भी दो बॉडीज के बीच में, तो वो बॉडीज कैसी होनी चाहिए उन पर चर्चा कर लेते हैं हम, वो बॉडीज कैसी होनी चाहिए, ठीक है। अब ये तो हमने बात की थी कि दो बिंदुवत आवेश हमने ले लिए, प्लस क्यू और माइनस क्यू। लेकिन मान लीजिए बिंदुवत आवेश हमारे पास नहीं है, हमारे पास तो कोई भी दो बॉडीज हैं, ठीक है, कोई भी रैंडम दो बॉडीज है, कोई भी दो पिंड है, ठीक है। इसके, इसके ऊपर मैंने आवेश दे दिया है प्लस क्यू, ठीक है, इसको मैंने आवेश दे दिया है प्लस क्यू, यहाँ plus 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 Q, ठीक है, यहाँ मैंने प्लस क्यू इसको दे दिया है। और मैंने बोला है, और मैंने बोला है कि ये दोनों ही जो पिंड हैं ये धात्विक हैं, ठीक है, धातु से बने हुए हैं। ऐसा मैंने क्यों बोला है कि ये धात्विक हैं? ऐसा इसलिए मैंने बोला है कि अगर ये धात्विक हैं, अगर ये धात्विक होते हैं तो हमारे पास ये पता चल जाता है कि इसके बीच में जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी वो अपने आप बन जाएगी। क्यों अपने आप इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे बनेगी? क्यों? क्योंकि ये प्लस क्यू जो आवेश है इसका धात्विक होने की वजह से जब इसको अपने पास लेकर आओगे, इसके पास लेकर आओगे तो एक नेगेटिव चार्ज प्रेरण द्वारा यहां पर बना देगा, ठीक है, एक प्रेरित नेगेटिव चार्ज यहां पर प्रेरित हो जाएगा जो कि माइनस क्यू के बराबर होगा। Plus plus Q minus Q अपने आप बन चुका है। अगर प्लस क्यू माइनस क्यू अपने आप यहां पर बन चुका है तो आप देख सकते हो इसके बीच में एक इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप हो जाएगी। बिल्कुल सीधी सीधी लाइनों से मैं दिखा रहा हूं, ऐसी होगी नहीं, लेकिन मैं बिल्कुल सीधी सीधी लाइनों से यहां पर दिखा रहा हूं कि यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड बन जाएगी। आपने देखा कि आपने प्लस क्यू और माइनस क्यू धात्विक आपने लिए हैं, धात्विक लेते हैं हम। दोनों बॉडीज कैसी होनी चाहिए? दोनों बॉडीज जिनको आप पास में लेकर आ रहे हो दोनों बॉडीज कैसी होनी चाहिए? वो कंडक्टिंग होनी चाहिए, ठीक है, कंडक्टिंग होनी चाहिए मतलब या धातु के बनी होनी चाहिए। कंडक्टिंग हुई उससे फायदा क्या हुआ हमें? फायदा ये हुआ कि ये जो प्लस क्यू आवेश है इसने एक प्रेरण की, उसने जैसे ही आप इसको पास लेकर आए उसने प्रेरण किया, वहां पे एक माइनस क्यू आवेश बना दिया। माइनस क्यू आवेश बनाने की वजह से हमें यहां पर यह पता चला है कि इनके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप हो गई है और इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप हो गई है तो जो मेरा काम था संधारित्र बनाने का वो हो गया है, ठीक है, संधारित्र बनाने का मेरा काम हो गया है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम इसके बारे में। इसी में आगे देखते हैं। मान लीजिए कि इसको बोल देते हैं हम कि ये ए है और ये बी है, ठीक है, ये पिंड ए है और ये पिंड बी है। चलिए अच्छी बात है। अच्छा, अगर मैं इनके विभव की बात करता हूं तो आपको पूछा जाए अगर कि कौन सा किसका विभव ज्यादा होगा किसका विभव कम होगा, तो आप बोल सकते हो ए का विभव ज्यादा होगा जिसको मैं वी ए बोलूंगा और बी का विभव कम होगा जिसको मैं वी बी बोल देता हूं, ठीक है। और ये बोल देता हूं कि इनका जो विभवांतर है वो वी के बराबर है, वो V A minus V B के बराबर होगा, वो V A minus V B के बराबर होगा, ठीक है। ये अच्छी बात है, बहुत सीधी सी बात है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात हमें होनी नहीं चाहिए, हमें समझ में आती है सब चीजें। अच्छा, अगर ऐसा है तो हम क्या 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 हम कह सकते हैं कि जैसे जैसे मैं इसके ऊपर आवेश बढ़ाऊं, मान लो मेरे पास कोई तरीका है कि मैं इसके ऊपर आवेश बढ़ा सकता हूं, मैं यहां से इसको आवेश यहां पर इस पर रख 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 सकता हूं, लाके इसके ऊपर आवेश रख सकता हूं, रख सकता हूं, रख रहा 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 हूं, इसके ऊपर आवेश रख रहा हूं। जैसे जैसे मैं इसके ऊपर आवेश रखता जा रहा हूं, रखता जा रहा हूं, रखता जा रहा हूं, रखता जा रहा हूं, क्या इसका आवेश बढ़ रहा है और इसकी वजह से क्या इसका विभव भी बढ़ रहा है? क्या इसका विभव भी बढ़ रहा है और विभव विभव बढ़ रहा है तो आप कह सकते हो कि यहां पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी जो इंटेंसिटी है, जो उसकी तीव्रता है वो भी बढ़ती जाएगी और इसकी तीव्रता बढ़ती जाएगी। मतलब यहां पर इस जगह में, छोटी सी जगह में जो एनर्जी स्टोर हो रही है वो बढ़ रही है, मतलब इसका जो कैपेसिटी, इसका जो Capacitance है वो बढ़ता जा रहा है। तो हम कह सकते हैं जैसे जैसे आप जैसे जैसे आप क्यू बढ़ा रहे हो वैसे वैसे बी बढ़ रहा है, मतलब जो विभवांतर है वो क्यू के बिल्कुल समानुपाती आ जाएगा, ऐसा हम कह सकते हैं, ठीक है। इस समानुपाती के चिन्ह को हम हटाएं, अगर इसके चिन्ह को हटा देते हैं तो यहां से Q बराबर CV हमारे पास, इसको हम लिख सकते हैं। ये C क्या है? ये C एक नियतांक है। इस नियतांक का मान क्या है, इस नियतांक का मतलब क्या है, इसको हम कहते क्या है, इसको हम कहते हैं Capacitance.
यही है इसका Capacitance, ठीक है, या फिर हिंदी में धारिता, जिसको हम सी से दिखाते हैं। Capacitance वर्ड कहां से आया, Capacitance शब्द कहां से आया है? ये बना है कैपेसिटी से। कहां से बना है? कैपेसिटी से। इसकी कितनी कैपेसिटी है, कितनी ये रख सकता है अपना, कितना कैपेसिटी इसके अंदर है, तो वो किस पर निर्भर कर रहा है, ठीक है। वो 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 क्या है, वो एक वो, वो क्या आ गया हमारे पास, वो एक कांस्टेंट आ गया है, और ये दर्शा रहा है कि इसकी कितनी कैपेसिटी है, ये अधिकतम कितनी ऊर्जा अपने अंदर ले सकता है, ठीक है, अपने अंदर रख सकता है। तो ये ये सब चीज हमें यहां से दिखती है कि जैसे मैंने यहां पर इसको बढ़ाया है, आवेश बढ़ाया है, आवेश बढ़ाया है, किसी एक मान तक मैं लेकर गया हूं आवेश को, ठीक है, तो इसका जो वी ए बढ़ रहा है, V A V A V B बढ़ेगा, ठीक है, दोनों का जो मान है, वी का, वी का जो मान है वो बढ़ जाएगा। हम कह सकते हैं क्यू जो है वो वी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, समानुपाती, और यहां से हमें सी मिल जाता है, इसी को हम इसी को हम क्या बोलते हैं, Capacitance बोलते हैं, ठीक है। हमने भौतिक, हमने एक मौलिक रूप में समझा था कि Capacitance का मतलब क्या होता है, ठीक है। अभी हम इसको भौतिक रूप में देखते हैं तो ये Capacitance को हम सी से दिखाने वाले हैं। हमारे जितने भी क्वेश्चंस होंगे, जितने भी हमारे पास क्वेश्चंस आएंगे या फिर हम थ्योरी पढ़ेंगे, उसके अंदर हम सी से दर्शाएंगे इसको, और यही सी हमारे लिए काम की चीज है अच्छी क्लास में, ठीक है, या बल्कि इसके चैप्टर में, ठीक है। तो हम बहुत अच्छे से इन चीजों को समझते हैं बिल्कुल। ये हमने जो उबड़ खाबड़ जो बॉडी बना दी है, ठीक है, इसको हम ऐसे नहीं बनाते हैं, इसको हम जो संधारित्र जिस प्रकार के अवेलेबल हैं मार्केट में या दिखते हैं या लैब में हमें दिखते हैं या हम प्रैक्टिकल लाइफ में जिस प्रकार के संधारित्रों का इस्तेमाल करते हैं, वैसे ही संधारित्रों को हम पढ़ने भी वाले हैं। उसमें सबसे पहला आता है एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, जिसमें हम समांतर पट्टिका उसको संधारित कहते हैं, ठीक है। तो आपको क्या बताने वाला हूं मैं अभी, समांतर पट्टिका संधारित्र, ठीक है। मैं इसको पैरेलल प्लेट कैपेसिटर ही बोलने वाला हूं बार बार, तो आप भी आदत डाल लें पैरेलल प्लेट कैपेसिटर बोलने की, या जनरल में इसको कैपेसिटर भी बोल दूं तो आपको समझ में आना चाहिए कि क्या मैं पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की बात कर रहा हूं, ठीक है। वो आने लगेगा आपको धीरे धीरे। तो इसका नाम क्या नाम क्या है, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, ठीक है, हिंदी में समांतर पट्टिका ये संधारित्र है हमारे पास, ठीक है। हमने क्या बोला, हमारे पास सिर्फ रिक्वायरमेंट क्या है, हमारी बेसिक रिक्वायरमेंट ये है कि हमारे पास दो बॉडीज होनी चाहिए, दो धातु की बनी हुई बॉडीज होनी चाहिए, ठीक है, धात्विक पिंड होने चाहिए जिनको हमें कुछ दूरी पर रखना है, ठीक है। ये हमारी बेसिक कंडीशन है और हम उसको चार्ज देंगे, जब हम उसको आवेश देंगे तो एक कैपेसिटर की तरह, एक संधारित्र की तरह मेरे लिए काम करने वाला है। यही मुझे करना था। तो हमने क्या किया, हमने कहा कि क्यों इतनी उबड़ खाबड़ बॉडीज आपने ले ली हैं, आप एक काम करो, आप एक काम करो, आप इस प्रकार से पैरेलल प्लेट्स बना लो, ठीक है। आप पैरेलल प्लेट्स बना लो इस हिसाब से, ठीक है। पैरेलल दिख रही है भैया, पैरेलल दिखनी चाहिए बिल्कुल। ये एक प्लेट बनी और दूसरी प्लेट मेरी ड्राइंग बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, ठीक है, तो आप समझ जाओ मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। ये इस प्रकार से पैरेलल प्लेट्स रखी हैं, एक प्लेट ये है और एक प्लेट ये है, ऐसे रखी हैं, ठीक है, हाथ से देखो, ठीक है, ऐसे रखी हैं पैरेलल प्लेट्स, एक प्लेट ये है और एक प्लेट ये है, जिसको मैं ऐसे दिखाऊंगा हमेशा। ये इसका चिन्ह कैसा होगा, ऐसा इसका चिन्ह होने वाला है, ठीक है, ऐसा इसका चिन्ह होने वाला है। और जो कैपेसिटर का चिन्ह होता है, जो कैपेसिटर का हम सर्किट में दिखाते हैं, कैपेसिटर को हम कैसे दिखाते हैं, परिपथ में कैपेसिटर को हम इस प्रकार से दिखाते हैं, ठीक है। कुछ छोटी छोटी चीजें हैं, ये आपको पता होनी चाहिए, वैसे आप जानते होंगे पहले से, ठीक है। तो कैपेसिटर का ये चिन्ह है जिसको हम किसमें दिखाते हैं, परिपथ में दिखाते हैं, ठीक है। इसकी यूनिट की बात करते हैं, अगर इसके मात्रक की बात करते हैं, जब छोटी छोटी चीजों की बात कर ही रहे हैं तो ये भी देख लेते हैं हम। तो इसके मात्रक की अगर बात करते हैं तो इसका मात्रक क्या होगा, इसका मात्रक होता है, आ, देखोगे तो क्यू बटा क्यू बराबर सी वी आया था, ठीक है, क्यू बराबर सी वी आया था, यहां से हमें सी कितना मिल जाएगा, क्यू बटे वी के बराबर, ठीक है। इनके मात्रक आप रख दोगे तो क्या मिल जाएगा, कूलम प्रति वोल्ट, कूलम प्रति वोल्ट, ठीक है। तो इसका मात्रक होता है कूलम प्रति वोल्ट, लेकिन हम प्यार से इसको क्या बोलते हैं, प्यार से हमने इसका दे, दे रखा है मात्रक फैरड, ठीक है, फैरड। तो एक कूलम प्रति वोल्ट का मतलब होता है ये एक फैरड के बराबर है, ठीक है। साइंटिस्ट के नाम पे हमने रखा है F A R A D, farad हम इसको बोलते हैं, ठीक है। चलिए, अगर फैरड हम इसको बोलते हैं तो फैरड का मतलब क्या है, फैरड का मतलब यह है कि इसमें एक वोल्ट में एक कूलम, एक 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 कूलम की वजह से एक वोल्ट जो विभव है, विभवांतर है, वो आ रहा है, इसलिए उसमें एक फैरड उसकी कैपेसिटी है। तो ये एक यूनिट, ये जो यूनिट है एक फैरड जो है बहुत बड़ा यूनिट है, फैरड एक बहुत ही बड़ा यूनिट है, बहुत बड़ा यूनिट है। तो हमारे पास प्रैक्टिकली क्वेश्चन के अंदर भी या मार्केट में भी जो हमारे पास कैपेसिटर मिलते हैं वो क्या किस प्रकार मिलते हैं, वो माइक्रो फैरड में मिलेंगे आपको, ठीक है, नैनो फैरड में मिलेंगे, पीको फैरड में मिलेंगे, ठीक है। माइक्रो फैरड क्या है, दस की घात माइनस छः फैरड, ठीक है, और नैनो क्या है, दस की घात माइनस नौ फैरड, ठीक है, और पीको क्या है, दस की घात माइनस बारह फैरड, ठीक है। ये आपको इस प्रकार से क्वेश्चन के अंदर दिखाई देंगे, ज्यादातर माइक्रो माइक्रो दिखाई देगा, ये सब दिखाई देंगे, ठीक है। तो इन्हीं पे हमें चर्चा, इन्हीं पे हमें काम भी करना पड़ेगा। तो ये छोटी छोटी चीजें थी आपको पता। इसके जो डायमेंशन होंगे, जो उसके विमाएं होंगी, इसका विमेय सूत्र आप खुद से निकाल के देखना, इसका विमेय सूत्र क्या आने वाला है, बहुत आसानी से आप निकाल सकते हो। क्यू का आपने क्या रखा, क्यू को आप रखोगे करंट इनटू टाइम, जो कि एटी आ जाएगा, और नीचे आ जाएगा आपके पास पोटेंशियल। तो पोटेंशियल क्या होता है, वर्क डन अपॉन क्यू, ठीक है, ये क्यू ऊपर चला जाएगा, वापस इसको एटी आप रखोगे और वर्क को आप रख दोगे M one L two T minus two, ये मैंने निकाल ही दिए पूरे। तो आप उसको एटी को ऊपर ले जाओगे तो आप उसको हल कर सकते हो, सीधे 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 हल करके आपको Capacitance के जो विमेय सूत्र है वो मिल जाएगा, ठीक है। छोटी छोटी बातें आपको अपने आप से खुद से करनी पड़ेंगी, इतना आपको आना चाहिए, करना आना चाहिए, क्योंकि आप ये सब चीजें पढ़ चुके हो, कर चुके हो। हम आते हैं काम की बात पे, फिर से ये हटा देते हैं गंदा सा जो पैरेलल प्लेट मैंने बनाया था, इसको आप अच्छा सा बना लें अपनी कॉपी में। मैं बिल्कुल टू डायमेंशनल फिगर बनाता हूं जो कि अच्छे से हमें समझ में आए, ठीक है। ये दो पैरेलल प्लेट हैं, ये दो पैरेलल प्लेट हैं, ठीक है। अच्छा, ये पैरेलल प्लेट हैं भाई, बिल्कुल अच्छी बात है। और इनके बीच में जो दूरी है उसको मैं बोल देता हूँ कितनी है, ये दूरी जो है इनके बीच में ये है डी, ठीक है। और इनका जो क्षेत्रफल है, पैरेलल प्लेट, प्लेट का जो क्षेत्रफल है, प्लेट का क्षेत्रफल है इस प्रकार से रखी होगी ना प्लेट की, इस प्रकार, इस प्रकार प्लेट है। जब आप अपने कॉपी में सोचो, कॉपी का आपका जो पन्ना है, जो पेज है, उस पन्ने का जो क्षेत्रफल होगा, उस क्षेत्रफल की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो उसको मैं मान लेता हूँ वो कितना है, वो है ए। कितना मान लेता हूँ उसको मैं मान लेता हूं ए, ठीक है। दोनों, दोनों का समान क्षेत्रफल हम लेकर चल रहे हैं अभी, दोनों समान प्लेट हैं, ठीक है, और इन दोनों का क्षेत्रफल कितना है वो है ए। चलिए, अच्छा, यहां पर जब हम क्षेत्रफल की बात करते हैं तो ये क्षेत्रफल जो आपस में ये एक दूसरे के आमने सामने है उस क्षेत्रफल की बात करते हैं, ठीक है। ये प्लेट ऐसा नहीं हो कि ऐसे हो, बिल्कुल आमने सामने कोई क्षेत्रफल नहीं आ रहा है तो ये प्लेट हमारे पास कैपेसिटर की तरह काम नहीं करेगी, ठीक है। ऐसे ऐसे रखी हो तो ये पैरेलल प्लेट की तरह काम, ये पैरेलल प्लेट की तरह काम नहीं करेगी, बिल्कुल आमने सामने होना चाहिए, कोई ना कुछ कुछ क्षेत्रफल आमने सामने आना चाहिए, ठीक है। चलिए, अगर ऐसा होता है तो ये ए हमारे पास क्षेत्रफल अगर मिल गया है तो इसको हम क्या करना चाह रहे हैं इसके अंदर वो देखिए आप। अच्छा, और मैंने इसको आवेश कितना दे दिया है, मैंने इसको आवेश दे दिया है Q। कितना आवेश दे दिया है मैंने इसको, प्लस Q, ठीक है, प्लस Q मैंने आपको इसको आवेश दे दिया है। और जिसकी जो घनत्व है वो सिग्मा के बराबर है। कितना घनत्व है इसका, सिग्मा घनत्व, घनत्व के बराबर, घनत्व कितना है, सिग्मा के बराबर है। तो यह plus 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 सब जगह आ जाएगा, तो इसका जो आवेश घनत्व होगा वो सिग्मा के बराबर होगा, ठीक है। चलिए, अच्छी बात है। और इसी प्रकार यहां पर कितना आवेश हो जाएगा, minus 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 minus, सब जगह माइनस हो जाएगा। इसको, इसका जो आवेश घनत्व होगा वो भी सिग्मा माइनस सिग्मा के बराबर हो जाएगा। चलिए ठीक है, ये सब बातें हमें समझ में आती हैं, ठीक है भाई, अच्छी बात है। यहाँ पर नेगेटिव चार्ज, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज, अच्छी बात है। चलिए, अच्छा, अब क्या होगा, अब क्या होगा, हम बोलते हैं कि अब आपको पता है कि यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर जनरेट होगी। इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगी वो कुछ इस प्रकार इस डायरेक्शन में होगी, ठीक है, इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगी। ये प्लेट के अंदर चार्ज है, इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो रही है। जो इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर इस डायरेक्शन में जनरेट हो रही है, इसका मान निकालने का हम प्रयास करते हैं, ठीक है। किसी भी बिंदु पे बात करता हूं अगर मैं यहाँ पर, तो इसके कारण से जो इलेक्ट्रिक फील्ड आने वाली है, हम जानते हैं पट्टी के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो कितनी होती है, सिग्मा बटे दो एप्सिलॉन नॉट होती है, ठीक है, सिग्मा बटे दो एप्सिलॉन नॉट ये होती है। चलिए अच्छी बात है। और मैं बात करता हूं कि अगर इसकी वजह से देखते हैं कि इस, इस, इसकी वजह से, इस प्लेट की वजह से किधर इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी, तो वो भी इसकी तरफ ही आएगी, इससे, इससे दूर की तरफ आएगी और नेगेटिव चार्ज की तरफ आती है तो वो भी इलेक्ट्रिक फील्ड इसी तरफ आएगी, जिसका मान सिग्मा बटे दो एप्सिलॉन नॉट के बराबर ही होगा, ठीक है। तो यहां पर बीच में जो इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाती है वो कितनी आती है, बीच में जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है सिग्मा बटे दो एप्सिलॉन नॉट प्लस सिग्मा बटे दो एप्सिलॉन नॉट, ई का मान कितना आ जाता है प्लेट्स के बीच में, सिग्मा बटे एप्सिलॉन नॉट के बराबर। दो कंडक्टिंग प्लेट्स के बीच में जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, जो विद्युत क्षेत्र होता है, उसका मान सिग्मा बटे एप्सिलॉन नॉट के बराबर हमारे पास आ जाता है। तो अच्छी बात है, आगे हमारे पास हम क्या करना चाह रहे हैं इससे, हम क्या करना चाह रहे हैं, हम बोलेंगे कि जो सिग्मा बटे एप्सिलॉन नॉट आया है इसको क्या मैं इस प्रकार लिखूंगा, ई बराबर सिग्मा बटे एप्सिलॉन नॉट, तो लिख लो एक बार, है ना। इसको क्या मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, ई बराबर Q बटे ए एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, बिल्कुल लिख सकते हैं, बिल्कुल इसमें लिखने में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। क्या इनके बीच में विभवांतर भी होगा, क्या इनके बीच में कोई विभवांतर भी होगा? और ये इसका V1 है, इसका V2 है, तो V1 माइनस V2 का विभवांतर जो होगा वो V के बराबर होगा, ठीक है। और V तो किसके बराबर होता है, V तो ED के बराबर होता है, ठीक है। हम जानते हैं E का क्या होता है, E हमने ये भी सुना है, ये हमने पढ़ा है कि E जो होता है वो वोल्ट प्रति मीटर के यूनिट के बराबर भी होता है, कि मतलब एक मीटर में या एक इकाई लेंथ में, इकाई दूरी में कितना परिवर्तन आ रहा है, विभव में कितना परिवर्तन आ रहा है, वो V E के बराबर होता है। तो हम V को ED के बराबर भी रख सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ से V E को हम क्या रख देंगे, V बटे D, ठीक है, V बटे D, क्या हो गया, V बटे D बराबर Q बटे A एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। चलिए ये हो गया हमारे पास। तो हम क्या करना चाह रहे हैं, हम ये चाह रहे हैं कि V जो है, ये Q जो है एप्सिलॉन नॉट A बटे D इंटू we के बराबर हो जाए, ठीक है। ये हम यहां से बनाना चाह रहे थे। और ये तो हमने पढ़ा है अभी थोड़ी देर पहले कि यहां पर Q जो है, Q जो है, Q जो है वो CV के बराबर भी आया था। अच्छा, ये तो दोनों रिलेशन समान समान से लग रहे हैं, एक जैसे लग रहे हैं। तो यहां से आप देख पाओगे कि C जो है वो किसके बराबर है, C जो है वो एप्सिलॉन नॉट A बटे D के बराबर है। C जो है वो epsilon naught A by D, A बटे डी के बराबर है, जहां पर ए क्या है, ए क्या है प्लेटों का क्षेत्रफल, ए क्या है प्लेटों का क्षेत्रफल, और डी क्या है इनके बीच की दूरी। तो आप देख सकते हो कि Capacitance या धारिता किस पर निर्भर कर रही है, धारिता निर्भर करती है किस किस पर, किस किस पर निर्भर करती है, इनके क्षेत्रफल पे, इनके क्षेत्रफल पे किस पर निर्भर कर रही है, क्षेत्रफल पे। और किस पर निर्भर कर रही है, इनके बीच की दूरी पे, ठीक है। और किस पे निर्भर कर रही है, एप्सिलॉन नॉट क्या दिखा रहा है, ये तो ए तो क्षेत्रफल दिखा रहा है, डी दूरी दिखा रहा है, और एप्सिलॉन नॉट क्या दिखा रहा है कि इनके बीच में जो माध्यम है उस पर निर्भर कर रही है। अब माध्यम अभी हमने यहां पर वैक्यूम ले रखा है या फिर एयर ले रखा है, इसलिए हम एप्सिलॉन नॉट वहां पर लिख रहे हैं। जब हम दूसरा माध्यम लेंगे तो हम इसके आके एक परावैद्युतांक लगा देंगे जो जिसका मान k होगा, तो वो k epsilon not A D हो जाएगा। उसे हम चर्चा करेंगे बाद में। अभी यहाँ तक आपको ये समझने आए कि c का मान जो होता है वो एप्सिलॉन नॉट ए बटे डी के बराबर आता है। ये c का फॉर्मूला है। किसके लिए? ये c का फॉर्मूला है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के लिए। कंफ्यूज नहीं होना है, सब जगह नहीं लगेगा। अगर पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है तो ये फॉर्मूला लगेगा। ऐसा ना हो कि सारे कैपेसिटर में यही फॉर्मूला घुसा रहे हैं और ढूंढ रहे हैं कि ए तो मिल ही नहीं रहा, डी तो मिल ही नहीं रहा, है ना, तो ये तो दिख ही नहीं रहा, ऐसा कुछ तो है ही नहीं है, है ना। तो हम ऐसा नहीं कर पाएंगे। हम बोलेंगे पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, सी बराबर epsilon naught A by D, A by D के बराबर होगा। ये पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में हमारे पास आता है। चलिए ये बात समझ में आई आपको। और यहां से आपको ये भी देखने को मिला कि सी जो है ये क्षेत्रफल पर निर्भर कर रहा है, दूरी पर निर्भर कर रहा है, माध्यम पर निर्भर कर रहा है। ये कहीं से कहीं तक यहाँ इस बात पर निर्भर नहीं कर रहा है कि क्यू और क्यू का मान कितना है या वी का मान कितना है, ठीक है। अगर मैं कहता हूं कि मेरे पास किसी प्लेट पर क्यू है, मान क्या है, आवेश का मान क्यू है, ठीक है, और यहां से मैं लिख दिया, यहां से मैं लिख दिया सीवी, ठीक है। अब मैंने क्या किया, अब मैंने क्या किया, अब मैंने जो आवेश है उसका मान 2Q कर दिया, तो C का मान कितना हो जाना चाहिए, C का मान नहीं बदलेगा, C का मान नहीं बदलेगा, क्यों नहीं बदलेगा भाई, सी का मान नहीं बदलेगा क्योंकि सी निर्भर ही नहीं कर रहा है क्यू और वी पे, सी निर्भर कर रहा है इसके क्षेत्रफल, इसकी ज्योमेट्री पे निर्भर कर रहा है, ठीक है। आपको क्या होगा इसके अंदर, जैसे ही आप 2q करोगे, जैसे ही आप 2q करोगे, यहां से सी किसके बराबर आएगा, क्यू बटे वी के बराबर। जैसे ही आप 2q करोगे वी का मान भी डबल हो जाएगा, 2v हो जाएगा, ठीक है। इसलिए सी का मान जो है वो हमेशा ही नियत रहेगा ऐसे केसेस में, यह हमें ध्यान रखना है। सी का मान क्यू और वी पे निर्भर नहीं करता है। अच्छा भाई, मैंने आपको बोला कि यहाँ पर ना प्लस क्यू चार्ज आने वाला है और यहाँ पे माइनस क्यू चार्ज आने वाला है, और आपने ये चीज़ मान भी ली है, ठीक है। तो आप मान लिए तो इसको हम प्रूव भी तो कर लें पहले, ऐसे कुछ भी थोड़ी ना मान लेंगे, हो सकता है मैंने गलत बोल दिया हो, गलत बोल दिया हो तो आपको सवाल उठा लो, उठाना चाहिए आपको कि सर ये ऐसे कैसे हो गया, है ना। तो उस चीज़ को हम प्रूव करते हैं कि इसके बाद प्लस क्यू चार्ज आया, इसके बाद माइनस क्यू चार्ज आया, और दोनों जो आवेश आ रहे हैं वो कहाँ कितना आएगा देखना पड़ेगा ना, तो उसको देख लेते हैं, हम बना लेते हैं इसको फिर से एक बार डायग्राम, है ना, फिगर बना लेते हैं। मान लीजिए कि हमारे पास ये हमारे पास पैरेलल प्लेट है हमारी, ये थोड़ी मोटाई इसकी दिखा लेते हैं अभी इस बार में, ये मोटाई दिखा लेते हैं थोड़ी सी इसकी पैरेलल प्लेट की। हमें देखना है कि आवेश कहाँ कितना कैसे आने वाला है। बाहर बनाया बनाया हमने बाहर है तो आ भी रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। बनाने की बात अलग होती है, दिखाने की बात अलग होती है, <clears throat> हो क्या रहा है एक्चुअल में इस पर हमें वो देखना है, करना है, चर्चा करनी है। हमें इलेक्ट्रिक फील्ड की भी चर्चा करनी पड़ेगी, कहाँ पर कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड आ रही है, कैसे कैसे आ रही है, ठीक है। चलो ये थोड़ी मोटाई हमने दिखा दी। अच्छा मान लेते हैं हमने इसको कुछ आवेश दे दिया है, इसको इस प्लेट को मैंने कुछ आवेश दे दिया है क्यू, ठीक है। इस क्यू को, इस प्लेट को कुछ आवेश दे दिया मैंने क्यू, और इस प्लेट को मैंने अर्थ कर दिया है, ठीक है, बिल्कुल अर्थ से इसको मैंने कनेक्ट कर दिया, ठीक। क्या होगा उस पर हमें चर्चा करनी है। मान लेते हैं कि जो प्लेट, प्लेट नंबर दो है, इस प्लेट नंबर दो पर मेरे पास आवेश आता आ जाता है, उसका मान है एक्स। क्या कितना मान है, एक्स मान है इसका, ठीक है। अब हम जानते हैं जब धातु की प्लेट होती है हमारे पास आमने सामने रखी जाती हैं तो इन पर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन का जो हम पढ़, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन जो हमने पढ़ा है उसमें हम जानते हैं इस प्रकार से करते थे कि बाहर वाली सतह पर हम बोलते थे कि कुल आवेश का आधा आधा इन पर आ जाता था ना, तो कुल आवेश का आधा आधा तो इन पर हमने निकाल दिया कि कुल आवेश का आधा आधा इन पर आ गया है, बिल्कुल अच्छी बात है। चलो अगर इतना है, अगर ऐसा है तो हम क्या बोल सकते हैं कि अंदर जो आवेश बचेगा वो कितना बचेगा, क्यू माइनस ये, Q minus Q Q plus X बटे दो, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा Q minus Q plus X बटे दो, ठीक है। तो ये टू क्यू माइनस एक्स यानी कि Q two Q minus Q यानी कि क्यू माइनस एक्स बटे दो के बराबर आ जाएगा, क्यू माइनस एक्स बटे दो के बराबर ये आ जाएगा। और ये कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा माइनस इसी का नेगेटिव, अंदर वाले में तो अपोजिट चार्ज आ जाता है, बिल्कुल अपोजिट चार्ज आता है, तो इतना यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। हमने इस प्लेट को अर्थ कर रखा है, इस प्लेट को हमने अर्थ कर रखा है, कैपेसिटर में हमें जो प्लेट्स होती हैं वो अर्थ की जाती हैं, ठीक है। ये हमारा पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है। चलो अच्छी बात है। तो इसको क्या करें भाई, कैसे करें हम। अब देखो अगर मान लीजिए यहाँ पर क्यू प्लस एक्स बटे दो आवेश है और यहाँ पर वी जीरो है, ठीक है। हम मान लेते हैं एक बार के लिए कि यहाँ पर वी जीरो नहीं है, यहाँ पर विभव जीरो नहीं है, अर्थ नहीं किया गया है इसको। अगर अर्थ नहीं किया गया है तो यहाँ पर कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी जो कि इन्फिनिटी तक जाएगी। क्यों? क्योंकि इन्फिनिटी में विभव कितना है, इन्फिनिटी विभव शून्य के बराबर है। अगर इन्फिनिटी में विभव शून्य के बराबर है तो यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड जाएगी इन्फिनिटी तक, ठीक है, जिसका मान क्या होगा, इसका मान होगा सिग्मा बटे एप्सिलॉन नॉट. और सिग्मा क्या होगा, बाहर वाली प्लेट की वजह से बात कर रहा हूं, क्यू प्लस एक्स बटे ए इतना होगा, ठीक है, दो ए एप्सिलॉन नॉट हो जाएगा। अच्छा, अब हम जानते हैं कि यहाँ पर विभव शून्य है और इन्फिनिटी पे विभव शून्य है, तो इधर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड हो ही नहीं सकती। अगर इधर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं हो सकती तो हम साफ साफ कह सकते हैं कि ये वाला जो मान है ये शून्य के बराबर आएगा, यानी कि यहाँ से q प्लस एक्स जो है वो शून्य के बराबर होगा, यानी कि x जो है वो माइनस क्यू के बराबर हमारे पास आ जाएगा, x जो है माइनस क्यू के बराबर आ जाएगा। अब चारों प्लेटें मान रख के देखो तो q प्लस एक्स बटे दो कितना हो जाएगा, q माइनस क्यू बटे दो ये हो जाएगा शून्य, ठीक है। यहाँ पे आप रखोगे q माइनस माइनस क्यू तो टू क्यू बटे दो ये आ जाएगा क्यू, ये माइनस बाहर और क्यू माइनस माइनस क्यू तो टू क्यू बटे दो ये माइनस क्यू यहाँ पर आ जाएगा और शून्य बाहर की तरफ यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो हम देख पाए कि चार्ज कहाँ पर आया, आवेश कहाँ पर आया, आवेश आया अंदर वाली प्लेट के ऊपर क्यू और माइनस क्यू, बाहर वाली प्लेट पर कोई आवेश नहीं आया। तो हम सीधे सीधे यहां से भी बोल सकते हैं कि संधारित्र के बाहर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं डेवलप होती है, जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो अंदर ही डेवलप होती है, बाहर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप नहीं हो रही है, ठीक है। आप देख सकते हो कि इनकी वजह से भी जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी, उधर तो हमने मान उसको अर्थ कर दिया है ही नहीं, अगर इधर भी इलेक्ट्रिक फील्ड आती तो आप देखोगे इसकी वजह से किधर आएगी, इसकी वजह से इधर आएगी, है ना, और उस वाली प्लेट की वजह से वो इधर आएगी, है ना, तो वो अपने वैसे भी इनको जीरो कर देने वाली है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो डेवलप होती है संधारित्र में वो अंदर की तरफ होती है, अंदर चार्ज भी अंदर की तरफ आता है और बाहर की तरफ कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो ये चीज़ हमें पता होनी चाहिए। दूसरी प्लेट को हमने अर्थ कर रखा है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आती है। यहाँ से छोटी छोटी चीज़ें और देख लेते हैं हम, कुछ एक बातें और कर लेते हैं, फिर क्वेश्चंस वगैरह पे जाएंगे, क्वेश्चन वगैरह पे पहुंचेंगे, ठीक है। तो छोटी छोटी बातें इस पे और क्या क्या हो सकती हैं वो देख लेते हैं। अच्छा, अब ये फोर्स, अब ये जो प्लेट्स हैं, ये जो प्लेट्स हैं, एक पॉजिटिव चार्ज है, एक नेगेटिव चार्ज है, तो ऑब्वियस सी बात है कि ये दोनों एक दूसरे पर बल लगा रहे होंगे। जब भी आपने दो पॉजिटिव, दो, दो चार्ज रखे हैं, दो आवेश हैं आपके पास, एक धनात्मक है एक ऋणात्मक है, तो वो आवेश एक दूसरे पर बल लगा रहे होंगे, हम जानते हैं, ठीक है। तो कितना कितना बल लगा रहे हैं उसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं भाई, उसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं कितना कितना बल लगा रहे होंगे। तो फिर से प्लेट बना लो, प्लेट बनानी पड़ेगी बार बार, वापस प्लेट बना लेते हैं। ये हमारे पास पॉजिटिव प्लेट है, हमारे पास नेगेटिव प्लेट है, ठीक है। इसको मैंने चार्ज कितना दिया है, इसको, इसके ऊपर चार्ज है प्लस क्यू और इसके ऊपर चार्ज कितना है, इसके ऊपर चार्ज है माइनस क्यू, ठीक है। अच्छा, अब इन दोनों के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करता हूं, बाहर तो इलेक्ट्रिक फील्ड की चर्चा करनी ही नहीं है हमें, ठीक है। हमें अंदर वाली इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर है ही नहीं तो बाहर की चर्चा करनी, अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसके ऊपर चर्चा करनी है। अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होगी, अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होगी ये देखते हैं। अच्छा, क्यू की वजह से आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है, ठीक है। क्यू की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है आपको, तो क्यू की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होगी, क्यू की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड होगी सिग्मा बटे दो एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। यही मान आएगा पॉजिटिव चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड आ रही है इसकी, ठीक है। जो पट्टिका होती है इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड होती है उसका मान यही होता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है उसके अंदर। और अगर हम इसको ऐसे लिखना चाहते हैं तो क्यू बटे ए क्यू बटे दो ए एप्सिलॉन नॉट के बराबर ये हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। हमें चाहिए कि माइनस क्यू के ऊपर कितना बल लग रहा है, तो माइनस क्यू के ऊपर बल कितना लग रहा है कि जिस फील्ड में ये रखा है उस फील्ड से इसको गुणा कर दो, तो F बराबर क्यू ई तो होता ही है, वहां से हम इसको निकाल सकते हैं, तो उसको रख निकाल देंगे। तो माइनस क्यू कितना हो, माइनस क्यू तो माइनस क्यू है, ई कितना है, ई हो जाएगा आपके पास क्यू बटे दो एप्सिलॉन, दो ए एप्सिलॉन नॉट, है ना, यहां से आ जाएगा हमारे पास। तो कितना बल लगाएगी प्लेट, प्लेट जो लग, बल लगाएगी वो कितना हो जाएगा, प्लेट जो बल लगाएगी वो हो जाएगा Q square minus Q square बटे दो ए एप्सिलॉन नॉट, जहां पे माइनस क्या दिखा रहा है, माइनस ये शो कर रहा है कि इनके बीच का जो बल है वो आकर्षण वाला बल है, आकर्षण बल है, ठीक है। तो F का मान क्यू स्क्वायर बटे दो ए एप्सिलॉन नॉट आ गया है, ठीक है। इसका मान की बात अगर करें तो आकर्षण विकर्षण हम जानते हैं कौन सा कब आकर्षण होगा कब विकर्षण होगा। तो F का मान कितना आ गया है, F का मान आ गया है दो ए एप्सिलॉन नॉट के बराबर, ठीक है। एक ये फॉर्मूला अगर याद रह जाए तो इसके अंदर कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। अच्छा फॉर्मूला है, दिख भी रहा है अच्छा अच्छा, तो इसको आप याद भी कर लो, एक चीज़ आपको याद हो जाएगी यहाँ से। चलो इनके बीच में अगर इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करें, इनके बीच में टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है, तो उसको हम क्या लिख सकते थे, ई बराबर सिग्मा बटे एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, वो हम निकाल चुके हैं, इनके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड आती है। अच्छा, अगर इस फॉर्मूले को मैं ऐसे लिखना चाहूँ कि F जो है वो Q square by two epsilon naught है, तो यहाँ पर क्यू स्क्वायर तो आप लेने दो बाहर, एक आधे इसको बाहर निकाल दो, ठीक है, Q square two A, A epsilon naught नीचे है तो ए स्क्वायर एप्सिलॉन नॉट मैंने इसको कर दिया, एप्सिलॉन नॉट स्क्वायर कर दिया है और ऊपर इसको ए और एप्सिलॉन नॉट से मल्टीप्लाई कर दिया है। तो ये जो पूरा टर्म है ये क्या बन गया है, ये बन गया है एनर्जी इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये half epsilon naught E square हमारे पास इंटू ए, ये फॉर्मूला बन गया है फोर्स का, ठीक है। अगर मैं फोर्स पर यूनिट एरिया निकालना चाहूँ, फोर्स पर यूनिट एरिया, ठीक है, प्रति इकाई क्षेत्रफल में कितना बल होगा, तो F बटे ए करूंगा, ये कितना हो जाएगा, एक बटे दो एप्सिलॉन नॉट ई स्क्वायर, ठीक है। इसी को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर या फिर स्थिर वैद्युत दाब, स्थिर वैद्युत दाब, और यही होता है आपका एनर्जी डेंसिटी, ऊर्जा घनत्व के बराबर भी, ठीक है। जो इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी डेंसिटी की हम बात करते हैं, ये ऊर्जा घनत्व एक बटे दो एप्सिलॉन नॉट ई स्क्वायर के बराबर होता है, या इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर स्थिर विद्युत दाब के बराबर भी ये आता है, ठीक है। तो एफ बराबर ए कितना हो गया, एक बटे दो एप्सिलॉन नॉट ई स्क्वायर के बराबर आ गया, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आपको पहले से याद है, उसमें याद करने की कुछ बात नहीं है। ये वाला फॉर्मूला अगर फोर्स पूछता है तो फोर्स आपको निकालना आना चाहिए। फोर्स निकालने के आप किसी भी एक की वजह से आप निकाल दो कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड है दोनों प्लेट्स के बीच में, जो कि सिग्मा बटे दो एप्सिलॉन नॉट के बराबर होगी, और उसको चार्ज से मल्टीप्लाई कर दो जिस चार्ज के ऊपर आपको निकालना है कि कितना फोर्स होना है, ठीक है, फोर्स निकालना है आपको। चलिए ये बात समझ में आती है। अच्छा चलो और छोटी छोटी बातें कर लेते हैं, छोटी <clears throat> अच्छा देखो फिर से वही प्लेट बना लेते हैं, फिर से वही प्लेट बना लेते हैं हम, है ना। अच्छा ये देखो, ये देखो थोड़ी सी मोटाई दिखा लेते हैं, मोटाई दिखाने में थोड़ा सा साफ दिखाना नजर आता है इसलिए हम दिखा देते हैं उसको, है ना। ये देखो चलिए भाई, इसके ऊपर आवेश था क्यू और इसके ऊपर आवेश था माइनस क्यू, ठीक है, हमने कर दिया, आवेश पहुंचा दिया इस पर क्यू और माइनस क्यू आवेश हमने इस पर किसी प्रकार से पहुंचा दिया है, ठीक है। ये आपने सिग्मा और माइनस सिग्मा इसके एनर्जी डेंसिटी, एनर्जी डेंसिटी वो आवेश घनत्व तो आपने पता कर लिया है, ठीक है। ये minus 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 यहाँ माइनस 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 यहाँ तक आ गया है, ठीक है। ये चीज़ हमें समझ में आती है। चलिए अब हम क्या करना चाहते हैं, अब हम करना चाहते हैं ये कि हम यहाँ से कुछ कुछ आवेश उठाकर, कुछ कुछ आवेश उठाकर, ठीक है, यहाँ से मैंने कुछ आवेश उठाया छोटा सा डी क्यू और उठाकर मैं इस वाली प्लेट पर ले आया, ठीक है, डी क्यू आवेश उठाया और मैं इस प्लेट पर ले आया, ठीक है। शुरू में ये दोनों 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 क्या थी, शुरू में दोनों प्लेट क्या थी, शुरू में दोनों प्लेट अनचार्ज थी, हम ऐसा मान के चल रहे हैं कि शुरू में दोनों पर कोई आवेश नहीं है, ठीक है। बाद में इन पे क्यू और माइनस क्यू आ गया है, ठीक है। मैंने स्टार्टिंग में जो बोला कि क्यू और क्यू माइनस क्यू पहले से दे दिया हमने, क्यू और क्यू माइनस क्यू उसको पहले से नहीं दिया है, दोनों शुरू में उदासीन थी, कोई आवेश नहीं था इनके ऊपर, ठीक है, दोनों प्लेट उदासीन थी। अब हम क्या कर रहे हैं, हम इससे इस वाले प्लेट से डी क्यू आवेश उठा रहे हैं और डी क्यू आवेश उठा के इधर दे रहे हैं, तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर प्लस क्यू आवेश आ जाएगा और यहाँ पर माइनस क्यू फाइनल आवेश आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से आप निकालते रहोगे तो यहाँ पे नेगेटिव होता जाएगा और इधर ये पॉजिटिव होता जाएगा, ठीक है। धीरे धीरे करके हमने डी क्यू चार्ज निकाला इसके अंदर से और डी क्यू चार्ज को निकाल के हम उधर तक ले गए हैं, ठीक है। वैसे ऐसा करना पॉसिबल नहीं है, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ समझने के लिए हम ऐसा मान रहे हैं कि इस वाली प्लेट से हमने डी क्यू आवेश निकाला है और उधर हम उसको देखकर क्यू हमने प्लस क्यू का आवेश यहाँ पर बना दिया है, ठीक है। अच्छा चलो, अब इलेक्ट्रिक फील्ड की अगर मैं बात करता हूं, यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप होगी, जो इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप होगी, अगर इसकी यहाँ बात करता हूँ तो वो सिग्मा बटे दो एप्सिलॉन नोट के बराबर होगी और इसकी दिशा इस प्रकार होगी, इस तरफ होगी, ठीक है। अच्छा, अब जब मैं इस डीक्यू को लेके जा रहा हूँ, डीक्यू लेके जा रहा हूँ, क्यू आवेश यहाँ पर जमा हो गया है, क्यू क्यू आवेश यहाँ पर बन गया है, तो एक फोर्स लगने लगेगा, एक बल लगने लगेगा जो कि कहेगा, जो कि कहेगा कि आप इस डीक्यू को यहाँ मत लेके आओ। क्यों? क्योंकि अगर ये भी पॉजिटिव है और ये भी इस पॉजिटिव के पास आप इसको लेकर जा रहे हो, तो उस पॉजिटिव के पास लेकर जा रहे हो तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो इस इलेक्ट्रिक फील्ड को इसको रोकना चाहेगी, जो ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है इसको रोकना चाहेगी, इसको रोकना चाहेगी तो हम क्या करेंगे, हम इसी के बराबर एक बल लगा देंगे इसके ऊपर, हम इसी के बराबर एक बल लगा देंगे इसके ऊपर, जो कि हम लगाएंगे, जिसको हम एफ बाह्य बल बोलेंगे, ठीक है। हमने इतनी ही फील्ड जो कि फील्ड थी इसी के बराबर, इससे जस्ट थोड़ा ज्यादा था, इससे थोड़ा सा ज्यादा बल हमने इसके ऊपर लगा दिया, जो कि इस डीक्यू को हमें यहां से यहां तक लाने में मदद करेगा, जो इस डीक्यू को यहां से यहां तक लाने में हमें मदद करेगा, ठीक है। ये चीज हमें समझ में आती है यहां से। अच्छा, हम क्या निकालना चाह रहे हैं, तो हम पता करना चाह रहे हैं कि इस डीक्यू आवेश को, इस डीक्यू आवेश को पॉजिटिव प्लेट तक ले जाने में किया गया क्या कार्य होगा, पॉजिटिव प्लेट तक ले जाने में क्या कार्य किया हो गया होगा, ले जाने वाला कार्य, ठीक है, ये हमें निकालना है। इसमें यहाँ पर निकालने की कोशिश करते हैं हम इसमें। तो देखो भाई कैसे निकालेंगे, इसमें कैसे कर सकते हैं हम, क्या करें। अच्छा, हम बोलते हैं कि इसका जो कार्य होगा इस छोटे से डीक्यू आवेश को लाने के लिए, वो कार्य भी छोटा सा होगा। अच्छा, वो छोटा सा कार्य क्या होगा, वो छोटा सा कार्य जो इसने बल लगाया है, बाह्य बल, ठीक है, जो छोटा सा बाह्य बल लगेगा इस छोटे से डीक्यू आवेश पर, ठीक है, वो डी एफ इंटू इस पर कितना होगा, इसका डिस्प्लेसमेंट होगा, कितना चलाना है हमें, डी क्यू से उधर चलाना है। हम मान लेते हैं प्लेट के बीच की दूरी कितनी है, डी है, प्लेट के बीच की दूरी कितनी है, डी है, ये हमने मान लिया। अच्छा, बाह्य बल जो हम लगा रहे हैं वो किसके बराबर लगा रहे हैं, हम लगा रहे हैं सिग्मा बटे सिग्मा बटे एप्सिलॉन नॉट के बराबर, सिग्मा बटे एप्सिलॉन नॉट के बराबर इस पे बल लगा रहे हैं, ठीक है। तो इतना ही बल आ, हमें लगाना पड़ेगा क्योंकि हमें आवेश को चलाना है, धीरे धीरे चलाना है, तो हम इतना बल लगा रहे हैं, बस उसका हल्का थोड़ा सा ज़्यादा लगा रहे हैं, ठीक है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो डी एफ बाह्य कितना हो जाएगा, इसको मैं लिख देता हूँ सिग्मा बटे एप्सिलॉन नॉट, या मैं लिख देता हूँ क्यू क्यू बटे ए एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, यही ई का फॉर्मूला भी होता है, वही सिग्मा बटे एप्सिलॉन नॉट ही लिखा है, है ना। और यहाँ पर क्या है हमारे पास, आवेश, ये तो हो गई इलेक्ट्रिक फील्ड, और क्या आवेश को हमें चलाना है, ये छोटा क्यू लिखो यहाँ पर, कौन से आवेश को हमें चलाना है, डी क्यू आवेश को हमें चलाना है। तो क्यू ई फॉर्मूले से मैंने इस डी क्यू पे कितना बाह्य बल लगाने का कोशिश करनी पड़ेगी या लगाना पड़ेगा वो निकाल लिया, और इसका डिस्प्लेसमेंट से इसको गुणा कर दिया, कितना इसमें इसका विस्थापन करना पड़ेगा, ठीक है। और पूरा कार्य निकालने के लिए मैं इसको इंटीग्रेट कर दूंगा, समाकलन कर दूंगा, कहां से कहां तक, जीरो से क्यू तक, ठीक है। जब क्यू आवेश में ले जा चुका हूं वहां तक, तब तक मैं कर दूंगा। इसका अगर आप समाकलन करते हो तो क्या हो जाएगा, आप देखोगे तो क्यू डी क्यू अंदर बचेगा, ठीक है। अच्छा, और बाहर क्या आ जाएगा आपके पास, आपके पास आ जाएगा जीरो से क्यू तक ये है, ठीक है, बाहर आ जाएगा आपके पास डी बटे ए एप्सिलॉन नॉट, डी बटे ए एप्सिलॉन नॉट यहाँ आपके पास, आपके पास आ जाएगा, ठीक है। इसका हम समाकलन करें तो आप देख सकते हो सीधे सीधे इसका समाकलन किसके बराबर आएगा, डी बटे एप्सिलॉन नॉट नीचे, ठीक है, और ये किसके बराबर आएगा, क्यू स्क्वायर बटे टू, ठीक है, ये आ गया। अच्छा भाई, अच्छा ये देखो, अब मैं क्या मैं इसको इस प्रकार लिख सकता हूं, क्यू स्क्वायर बटे दो, और ये जो है A epsilon naught, epsilon naught A, और उस डी को नीचे ले आऊं। ये एप्सिलॉन नॉट ए बटे डी क्या होता है भाई, ये तो देखा देखा लग रहा है, ये होता है सी के बराबर, ये होता है सी के बराबर, जो कर हमारी धारिता है। तो क्यू स्क्वायर बटे टू सी यहां से आ गया है। चलो ये अच्छी बात हुई। तो हम यहां से करना क्या चाहते थे, निकालना क्या चाहते थे, हम ये चाहते थे पता करना कि ये जो संधारित्र है, ये जो आ, ये जो संधारित्र हमने बनाया है, इसके अंदर कितनी ऊर्जा इकट्ठी हुई है, कितनी ऊर्जा इसमें संग्रहित करी है। तो ऊर्जा जो संग्रहित कर सकता है वो किसके बराबर आ रही है, वो आ रही है क्यू स्क्वायर बटे टू सी के बराबर, ठीक है। तो आप क्या लिखेंगे, आप लिखेंगे कि ऊर्जा संग्रहित जो हुई है संधारित्र की ऊर्जा, ठीक है, संधारित्र की <coughs> एक्सक्यूज मी, सॉरी, संधारित्र की ऊर्जा किसके बराबर आएगी? संधारित्र की ऊर्जा आएगी आपकी, इसको आप लिखोगे यू क्यू स्क्वायर बटे टू सी, ठीक, किसके बराबर आएगी? क्यू स्क्वायर बटे टू सी के बराबर, ठीक है। चलिए अच्छी बात है। अच्छा, यहां से मैं क्या लिख सकता था, यहां से हम और कुछ कर सकते हैं क्या? या देखो हमारे पास क्या फॉर्मूला है, हमारे पास एक फॉर्मूला ये भी है, क्यू बराबर सी वी के बराबर, ठीक है। अच्छा, क्यू की जगह पे सी वी रख दूं तो यू कितना हो जाएगा? यू हो जाएगा सी स्क्वायर वी स्क्वायर बटे टू सी, है ना। तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, ये सी से एक सी कट जाएगा तो ये एक बटे दो सी वी स्क्वायर हो जाएगा। हम क्या बोलेंगे इसको, हम बोलेंगे इसको यू जो है वो हाफ सी वी स्क्वायर के बराबर आ गया है, हाफ सी वी स्क्वायर के बराबर आ गया है। चलो अच्छी बात है। अच्छा, इसमें और क्या कर सकते थे हम, हम सी हटाई दें तो अगर सी को हटाना ही चाहें तो यहाँ से हम सी का मान रख देते हैं क्यू बटे वी, ठीक है, इसमें रख देते हैं मान, तो इसमें रख देते हैं तो एक बटे दो इंटू सी का मान क्या रखा, क्यू बटे वी इंटू वी स्क्वायर, ठीक है। तो हमारे पास क्या फॉर्मूला बन गया, ये वी से एक वी कट गया, एक बटे दो क्यू वी, ठीक है। ये हमारे पास मान आया है किसका, ऊर्जा का। एक पैरेलल प्लेट कप कैपेसिटर के अंदर जो ऊर्जा जमा होती है उसको हम हाफ सी वी स्क्वायर से या किसी भी, ये, ये एक जनरल फार्मूला की तरह हम इसको यूज कर सकते हैं, किसी भी संधारित्र में, संधारित्र में जो ऊर्जा इकट्ठी होती है, ऊर्जा इकट्ठी इकट्ठी होती है, संग्रहित होती है, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम बोलते हैं उसकी स्थिर वैद्युतिक ऊर्जा, और उसको हम यू से दिखाते हैं। और उसके लिए हमारे पास फॉर्मूले आते हैं ये क्यू स्क्वायर बटे two C, half C V square और हाफ क्यू वी, ठीक है। ये फॉर्मूले, तीनों ही फॉर्मूले आपको याद हो गए होंगे, है ना, इनको याद कर लो। चलो, तो ये हुई बात आज संधारित्र के बिल्कुल बेसिक जो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की थोड़ी बहुत बात करी हमने, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर से ही हम बाकी कैपेसिटर्स को भी समझ पाएंगे, है ना। इनके बीच की ऊर्जा क्या होती है, ऊर्जा इतनी आएगी और क्या सी वी क्यू बराबर सी वाला फॉर्मूला सारे संधारित्र में लगेगा, ये चीज़ हमने समझी है, ठीक है। आगे बढ़ाएंगे इस चर्चा को अगली क्लास में, आज यहीं खत्म करते हैं। आज के लिए थैंक यू.